कौन पाठ पड़िये आली जो ग्यान पड़े आग्यान नसे हो आतम का सम्मान जदा और अपने को कुछ शान दे, कुछ ध्यान दे, कुछ ग्यान ले, कुछ ठान ले कौन पाठ पड़िये आली जो ग्यान बड़े आग्यान नसे आम तोर से माबाप लड़के को पढ़ाते हैं, लड़की अनपढ़ी रहती है, पर ये कहानी कुछ अलग ही है आज मेरे छोरा को तीन बरस हो गए ब्यायवे, और आज गोना के ताई हो अपने बहू को लिवाने ले जा रहा है मो को एक बात को डर चे, अले छोड़ा ललवा, आया जी जी, आज छोड़ा, आज छोड़ा, छोड़ा त्यार हो गया तू, छोड़ा, एक काम करियो, यादा तो महां बोलियो नहीं, क्यों? क्योंकि तेरे बाप में तो जूट बोलके समधिन के आगे ब्या करा दियो, है? और मेरे गैल जब ब्या करने आए था, तब भी जूट बोलो था, तो मो को डर्थ है, कहीं हमाई नाक न कट जाए, तो हमाई नाक मत कट आई हो, माने तो बोल दी, कि तू दस जमात पास है, छ धूट निकाल, सब के पीचे पड़े रमादर दिल्ली के पड़कर आई, अरे मारे सास को घर पता है, आज भाई पी कौन है, हमें लाजू को लेना है हो, लाजू को, लाजू को? जी जी, मारे दिल्ली वाले जीज़ा आगयो, आगयो, चलो, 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 तू बाकु लाओ, चलो, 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 क्लूनेल द mulher दमाद अएयो औरे माणी चूरी को खोनी बाई बहुं सास कुछ न्हुं। मेंश री न कई चूत अरी सासी के लों सा स्वा चीर एकल्ली और्य गडम ले pero झेलो ग्ले केयारें। के लिए कुला हुर्ना पड करें। ए अंगलेस है अंगले जी दिल्ली की अंगलेस हमको काई पता है बैठो तामाजा जी बैठो कल्ली अर धन्नी और पप्पू तु अपने जिजा से अच्छे बात करो पड़ वाली खवा को इसो इसो कौन तुमार जीजा पूरी 10 जमात पास है 10 जमात और में याको खावा पिय हां पहले तुम भूजो हां पहले तुम भूजो हरी ती मन भरी तिनो लाख मोती जडी ती राजा जी के बाग में तो शाला ओरे खडी थी बताओ ना जी जाजी तो साला ओरे खडी थी? दुल है नहीं बना जी नहीं बना काम हमारा नहीं बना कटोरे पे कटोरा बेटा बाप से भी गोरा कटोरे पे कटोरे दो कटोरे नहीं बना जी नहीं बना काम हमारा नहीं बना नहीं बना जीजा जी मैं अपनी दीदी से एक पहेली अभी लिखवा के लाती हूँ ये लो जीजा जी मारी दीदी की पहेली पढ़के सुना दो सुनाओ न जीजा जी सीधा तो पकड़नो दिल्ली में उल्टा भी पकड़न देते हैं जल्दी जल्दी पढ़ो ना पढ़ो ना पढ़ो ना demand dawn dawn जी जर सब इतना कहरें पढ़को तलु अपड़नो मारा दिल भी खुशो जाएगा अब ता जीजी ने भी थीए आण जी मारी मा ने बोला पीट में कोई चीज पढ़ेगा तो तौ सारे बढ़ाए खटम हो अगर तम ने दस्वी कोन करी तुम बडिल तु पड़े होगे नहीं वाभी कुर पड़े पाची मात तो पड़ी होगी नहीं जी अरे कर्दी स्कूल तो गय होगे वादिर कुछ तो सीको होगो दामादराजी अर दन को अ काहिए न फोड़े हो आए मां माचरी की आख ौड़े वारी राजन्ती की किसमत पूट गई चोड़ी खेर, दामाद राजजी जो होना ता सो तो हो गया मारी ये गावों में शारी बिरादरी में नाक कटभी सो तो कटी गए लेकिन मारी राजन्ती सुनेगी तो वाद रो रो के बावली हो जाएगी क्यों आप गरवालों पोड़ों लिको दन सास जी मैं जा रहा हूँ अरे दामाद राजी अब जा कहा को रहे हो मैं पहले क्या हूँगा फिर ले जाओंगा राजनती अरे छोड़ी सुनेगी तो पावली हो जाएगी वाको साथ ही ले जाओ अब तुमने माप करो मारी बड़ी सास जी पड़ लिखके बनूँगा अच्छो दामाद जी छोड़ो छोड़ो बाते सारी मारे दामाद जी पड़ो लिखके फ़लो फुलो लेलो आशिरवाद जी जीजी खड़ो साथ देगे ना करो विचार जी अब तो जरा मुस्कुरा दो हाएगे दामाद राची मुस्कुरा दो तनक सब का दिल अच्छा हो जाएगा अब तो जरा मुस्करा दो जी जी के सर्काज जी छोड़ो छोड़ो बाते सारी मारे दामाद जी पुलो लिको पलो पुलो लेलो छोरी साथ जी प्राजनती सास को अपने माई समझिये अच्छा और देवर को अपना भाई इस कहानी के अंत में समस्या हल हो गई मा ने अपनी बेटी की खुशी के लिए पूरी कोशिश की की ललवा दामाद पढ़ लिख जाए मा तो बच्चा पैदा होने के साथ ही बड़े प्रेम से उसके विकास के लिए ध्यान देती है पर शारिरिक विकास भी बहुत जरूरी है और इसमें कुछ-कुछ बातों के ध्यान रखने की बहुत जरूरत है आईए डॉक्र कामले से पूछें कि वे कौन-कौन सी बाते हैं हर एक मातव जब अपने बच्चे का लालन पोशन करती है तो उसे जरूरी है कि अपने बच्चे का हर मैने में वजन लेना चाहिए क्यूंकि वजन लेने से उसको पता चिल सकता है कि अपने बच्चे का स्वास्त्य ठीक है या उसमें कुछ गड़़ए कभी-कभी बच्चा बिमार हो जाए तो उसका वजन कम हो जाता है और जब बच्चे का स्वास्तिय ठीक रहता है तो उसका वजन ठीक तरल से बढ़ता जाता है मैं आपको एक कार्ड दिखाना चाहती हो इसको वेट कार्ड बोलते है और इस कार्ड में हर महने बच्चे का वजन लिया जाता है और वो इसमें लिखा जाता है जैसे कि इस कार्ड में यहां इस बच्चे का नुवेंबर का वज़ानाए 11.5 किलो है उसके बाद डिसेंबर का वज़न उसका कम हो गया 11 किलो है और फिर जाने वारी में उसका वज़न 11 किलो है इसका वज़ा यह है कि उसको डायरिया हुआ था इसके अलावा और भी दो महत्वपूर्ण बातें अपने को पता चलती है जैसे कि यहां पे एक मा अपने बच्चे को पहले दिन से दूद पिला रही है मा का दूद बहुत महत्पूर्ण होता है उसके जो प्रतिकार शक्ति है इस से वज़न से बच्चे को कोई बिमारी नहीं होती है उसके बाद बच्चा जब 4 मेने का हो जाता है उसको सबजी का पानी डाल का पानी दिलवाना जरूर है उससे भी उसकी सेहत अच्छी रहती है बच्चा जब 6 मेने का होता है उस वक्त भी उसको चावल, डाल, सबजी, अंडा देने की जुर्वत है इस तरह हम बच्चे के अहार को अच्छी तरह से समाले तो उसका अरोग्यों ठीक तरह से बढ़ता है इसके अलावा भी इस कार्ड में बच्चे को हमने कब BCG दिया है, कब triple polio दिया है, उसकी भी जानकारी दियी हुई है और कभी-कभी बच्चे का वज़न लगाता है, तीम महिने कमती होने लगा, तो मा ने बच्चे को अस्पता लेके जाना बहुत जरूरी है महा जाके उसको पता लग सकता है, अपने बच्चे का वेट क्यों कम हो रहा है चार बजे रात के नुज थान, इकर बच्चे बना थान, रोटी बना थान, सब्जी सा, चावला मास तक कुछ पर ना थान तो आउ इकर सामने में हां मना जात के काम कर थान 24 गॉंट के संग में, आ के अपन बाल बचक भी गला देख थान मत्यप्रदेश के आदिवासी प्षित, 36 गर में एक इलाका है तली राजहरा यहां पर औरतें अपने घर का सब काम करके, मर्दों के साथ लोहे की ख़दानों में काम करती है इन लोहे की ख़दानों में हजारों मर्दूर, ठेकेदारों के नीचे काम कर रहे हैं कई वर्ष पहले तक इन ख़दान मजदूरों की दशा बड़ी शोजनिये थी इनको मजदूरी बहुत कम मिलती थी, और भी किसी प्रकार की कोई सुविधा इनहें नहीं मिलती थी संद सकत्तर में एक लंबे संघर्ष के बाद मजदूरों ने अपना नया संगठन CMSS यानी 36 गर माइन्स श्रमिक संघ बनाया महिलाओं को और पुरुशों को जो वेतन मिलता है उसमें कोई फरक है कि बराबर मिलता है बराबर, काम करफन बराबर मिलते दूरों के पसीना एक सास चूना चाहिए मार्द सबल महेरा थे तब आई लोग घंधारते हैं और तोड़ते हैं पत्थर और लड़ते हैं दूनों के दूनों तब फिर माल जुड़ता है तब उसमें टरक में भराते हैं और पेस करते हैं तब तब लएक आखाना हुआ जालू है या उत्पादाम होता है और ते और मर्द बराबर काम करते हैं औरतें पत्थर तोड़ती हैं तो मर्द चक भरवाते हैं दोनों की कमाई भी बराबर है जुरूस हो थे हर्तायल हो थे यहां जाक हम महिला लड़ाई करतां आगे में तो उहां का कथे तीन किलाब जिन्दा बार दुनिया के मजदूर एक हो लड़ने वाले खाने वाले लड़ने वाले ऐसे करके उहां नाराबाजी देथां इस संगठन में औरतें भी उतनी ही जागरूप को सजग हैं तथा किसी भी आंदोलन या मोर्चे में पुरुशों से पीछे नहीं हैं इन मजदूरों का संगश लुप्य रूप से दो मांगों को लेकर है पहली तो यह कि ठेकेदारी पेथा को समाप्त किया जाए और खनन का कारे सरकार द्वारण करवाया जाए ताकि ठेकेदारों के शोशन से इहें छुपकारा मिल सके दूसरी मां बरते मशिनी करन के खिलाफ है जो मजदूरों को बेरोज़गार कर देती है गिना होस्त तेना होस्त विच्णारी शायं सखेदा खाये निहां दो नहीं से लेका नहीं सलेका लेक तीन उल्हें है गातर द्वार शाघए जल्हेरी फूड़न पूसरे मेर पत्रस पहतर त्वास झालता पारिघए है लालरज हंटा allowed जिन्दाबाद जिन्दाबाद… आप जैसे आपनोग कभी-kभी हर्ताल करतें है अपने मान, थो खोड़ेते हैं। आपका बूगान खंदो जुदाद खरताल हुआ। यह अपहँ मारा खर्चा हम आपको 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 करें। कुछ पैसा खा लेते हैं कुछ पैसा जमा करके राख लेते हैं या घर में धान को दो भी ले करके रख लेते हैं तो भाई लोग भी उसमें साथ देते हैं हाँ भाई लोग भी सांथ देते हैं कि अपनी यहां मिल दूलकर के भाई और भाई और बहन हम लोग जब काम कर रहे हैं तो बहाए और भाई और भाइन मिल के हम लोग अंदूलन चलाते हैं इस संगठन का उद्देश तेवल आर्थिक विकास के लिए संगश करना ही नहीं है बलकि मजदूरों और उनके परिवार के स्वास्त वर शिक्षा की और ध्यान देना भी है मजदूरों की अपनी बचत और मेहनत का नतीजा है शहीद अस्पताल और प्राथमिक विद्देले मेश बाज की पैसा, हम लोग जेच की पैसा बोलते हैं मिल जाते हैं जच्चा के वन दोगों के शब तकालीप के लिए अपना फिच्चान बनाए है कि पहले कि सम्क्तिक से इलाज नहीं होता था हम लोगों का हिसे लिए हजरों हम लोगों बन könरों है अपना मजदूर भाई लोग एक दो-दो पैसा चंदा करके क्या है कि बियस्बी में हम लोग जाते हैं पहले तो हम लोगों को इलाज वहाँ जल्दी बाजी नहीं होता है तो इस स्कूल को चलाने के लिए पैसा बगरा सब कहां से आता है हमी लोग मजदूर लोगों ने हम लोग सब एक दो-दो पैसा अपना चंदा दे के सब चीज के लिए अपना मजदूर है तो इसलिए हम लोग ने संगठन बनाए है कि अपना कोई भी तकलीब अपने भाई या बहन को कोई भी तकलीब ना हो यहां की औरतें शराप खुरी जैसे सामाजिक बुराईयों के खिलाफ भी उठखड़ी हुई है ना हमरो कोई गुजर्श निक्रा सके इमें दू चटकन मार भी खाथान और गाली भी खाथान और दुनिया से बदनाम भी होथान तो यह कर से हम बचाएंगे तो बन जाई तिसका इसने बेंड़ बने साला गल्ली राजहरा में लंबे संघर्श ने यहां की महनाओं को सखा दिया है कि संघर्थ ताकती उनके जीवन को बहतर बना सकती है ज्यान बड़े अग्यान नसे हो कान पाथ पड़िये आली जो ज्यान बड़े अग्यान नसे हो कान पाथ पड़िये आली जो ज्यान बड़े अग्यान नसे हो